नमस्कार, मेरा नाम है सुमित सिंह मेहता, हाजिर आपके सामने solid state physics से रिलेटेड एक और नए लेक्चर के साथ। आज का हमारा है लेक्चर नंबर नाइन। तो सबसे पहले डिस्कस कर लेते हैं कि आज के इस लेक्चर में हम किस टॉपिक के बारे में डिस्कस करेंगे। आज का हमारा टॉपिक है क्या, Bragg's law, जो ही क्या है बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपके यूनिवर्सिटी के एग्जाम के लेवल से भी, और आपका जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम होगा जैसे जैम हो गया या गेट हो गया या नेट हो गया, उसके लेवल से भी क्या है ये टॉपिक क्या है बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो आपके दिमाग में पहला क्वेश्चन ये आना चाहिए कि ब्रैग ने, ब्रैग कौन है, कोई एक साइंटिस्ट है, उन्होंने ये लॉ क्यों दिया, या बोल सकते हैं ब्रैग ने ये मैथमेटिकल इक्वेशन क्यों दी। तो आपका बड़ा सिंपल सा आंसर है, ब्रैग का जो लॉ है वो क्या डिफाइन करने के काम आता है, वो एक्सरे डिफ्रैक्शन को डिफाइन करने के काम आता है। किसको डिफाइन करने के काम आता है, एक वर्ड बोला हमने क्या, एक्सरे डिफ्रैक्शन। क्या बोला हमने, एक्सरे डिफ्रैक्शन को एक्सप्लेन करने के काम आता है कौन, हमारा Bragg's law. आपके दिमाग में फिर क्वेश्चन आना चाहिए कि ये एक्सरे क्या चीज़ है, क्या है, क्या बोला हमने, ये एक्सरे क्या चीज़ है। ना एक्सरे क्या होती है आप जानते हो, एक्सरे क्या होती है, एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन होता है। एक्सरे क्या होता है हमारे पास, एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक ई एम रेडिएशन होता है। क्या चीज़ होता है ये कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन होता है। सबसे पहले इस इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन की या फिर इस एक्सरे की जो खोज की थी वो किसने की थी, राउंटगेन ने की थी। किसने की थी, राउंटगेन। ठीक है, R O U N T, Roentgen. Roentgen ने कब की थी ये, अबाउट नाइनटीन, सॉरी, 1895 में की थी। कब की थी, 1895 में राउंटगेन ने किसकी खोज की थी, एक्सरे की खोज की थी, यहाँ पे एक्सरे की डिस्कवरी की थी, और इसके लिए उन्हें नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया। ठीक है, और ये शायद पहला नोबेल पुरस्कार था। ठीक है, जो पहला नोबेल पुरस्कार दिया गया किसको दिया गया, राउंटगेन को दिया गया। क्यों दिया गया, उन्होंने किसकी खोज की, एक्सरे की खोज की, और कब की, 1895 में की। नाउ राउंटगेन ने एक्सरे की खोज तो कर दी, लेकिन वो ये नहीं बता पाए ये एक्सरे का नेचर कैसा होगा। अब एक्सरे के नेचर से कहने का क्या मतलब हुआ, जैसे कि एक्सरे हमने क्या बोला, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन है। ठीक ना, क्वेश्चन ये है कि इस एक्सरे का नेचर कैसा होगा, ये वेव नेचर की होगी या फिर पार्टिकल नेचर की होगी। तो उस समय इसके नेचर के बारे में कुछ पता नहीं था, इसलिए इसका नाम एक्सरे पड़ा। देखो जैसे मैथमेटिक्स में हम पढ़ते हैं, अगर हमें किसी चीज़ के बारे में पता नहीं होता है तो हम उसे क्या अज्यूम कर लेते हैं, एक्स एज्यूम कर लेते हैं, कोई वेरिएबल एक्स एज्यूम कर लेते हैं। उसी तरीके से जब राउंटगेन ने 1895 में इस एक्सरे की खोज की तो एक्स के बारे में कुछ पता नहीं था कि इसका नेचर कैसा होगा। किसके बारे में, इसके नेचर के बारे में कुछ भी पता नहीं था कि इसका नेचर कैसा होगा हमें पता नहीं था। लेकिन एक चीज़ पता थी हमको कि जो एक्सरे होती है वो क्या होती है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन होती है। नाउ अब ये खोज कब हुई, देखो 1895 में। इससे पहले हम कुछ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन के बारे में जानते थे, जैसे फॉर एग्जांपल हमें विजिबल लाइट के बारे में पता था कि विजिबल लाइट क्या होती है, जो किसमें दिखती है हमको, रेनबो में दिखती है, या फिर विबग्योर, वो क्या होती है हमारे पास, विजिबल लाइट होती है। और जो विजिबल लाइट की जो वेवलेंथ होती है वो क्या होती है हमारे पास, about ten to the power minus फाइव मीटर के ऑर्डर की होती है लगभग, ठीक है। मैं एग्जैक्ट नहीं जा रहा हूँ किसके ऑर्डर की होती है, ten to the power minus five metre के ऑर्डर की होती है किसकी वेवलेंथ, विजिबल लाइट की वेवलेंथ, ठीक है। और हमको पता होता है कि जो विजिबल लाइट का नेचर कैसा होता है, वेव नेचर का होता है। लेकिन कब तक, जो 1895 तक हम वेव नेचर को ज़्यादा क्या कहते थे, ज़्यादा डोमिनेशन था, या फिर डोमिनेटिंग कौन, कौन सा नेचर था, वेव नेचर था। लेकिन 1905 में जो आइंस्टीन ने क्या किया, फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट की इक्वेशन दी या फिर फोटो इलेक्ट्रिक इक्वेशन दी, उसके बाद हमने क्या बोला कि उसके बाद पार्टिकल नेचर भी होता है और वेव नेचर भी होता है, डी ब्रोगली वेव, ऐसे de Broglie dual nature of light, ठीक है। उसके बाद लेकिन कहाँ नाइनटीन, सॉरी, 1895 तक हमने ये अज्यूम करके चले थे कि जो विजिबल लाइट है उसके बाद वो कैसा नेचर है, उसका वेव नेचर है, जिसका वेवलेंथ कितना होता है, ten to the power minus five metre होता है, ठीक है। नाउ जिस तरीके से हमने विजिबल लाइट के वेव नेचर को प्रूफ किया था, कैसे किया था, हमने इंटरफेरेंस और डिफ्रैक्शन की हेल्प से प्रूफ किया था। हमने क्या किया, विजिबल लाइट को एक स्लिट में क्या किया, इंसिडेंट कराया और हमें क्या देखने को मिले, कुछ मैक्सिमा और मिनिमा देखने को मिले। यहाँ बोल सकते हैं जो विजिबल लाइट थी, जब हमने उसको क्या किया, किसी एक शार्प एज से पास कराया तो क्या होगी वो लाइट, क्या होगी, अपने रास्ते से बैंड होगी, और बेंडिंग ऑफ लाइट क्या कहलाता है, डिफ्रैक्शन कहलाता है। और जो बैंड होती है, और बैंड कौन होती है, वेव होती है, इसलिए हमने लाइट को क्या बोला है, विजिबल लाइट को क्या बोल दिया, वेव बोल दिया। यानी विजिबल लाइट कैसी होती है बोला हमने, वेव नेचर की होती है। लेकिन जब हमने ये एक्सपेरिमेंट किया, ये एक्सपेरिमेंट हमने क्या लिया, हमने क्या लिया, कुछ इस तरह की कंडीशन ली, हमने एक स्लिट ले ली इस तरीके से, अज्यूम कर लिया हमने दो स्लिट ले ली, ठीक है। तो यहाँ से एक वेव आई, कौन सी वेव है ये, आ, इलेक्-, आ, विजिबल वेव है, और यहाँ से भी क्या आई, एक वेव आई, और यहाँ क्या लगा दी हमने, एक फोटोग्राफिक प्लेट लगा दी। उसके बाद हमें क्या देखने को मिला, यहाँ पर कुछ हमें मैक्सिमा और मिनिमा देखने को मिले, ठीक है। किसी पॉइंट पर हमको मैक्सिमा देखने को मिला और किसी पॉइंट पर मिनिमा देखने को मिला। अब जहां पर दो मिल रही हैं, यहाँ पर क्या देखने को मिला होगा हमको, मैक्सिमा देखने को मिला होगा, ठीक है। ये तो किस केस में हुआ हमारे पास, इस विजिबल लाइट के केस में हुआ। इसने डिफ्रैक्शन और इंटरफेरेंस के पैटर्न दिखाए, तो हमने बोल दिया विजिबल लाइट का नेचर कैसा होता है, वेव नेचर होता है। नाउ ऐसा ही हमने किसके लिए करना चाहा, इस एक्सरे के नेचर को जानने के लिए करना चाहा। तो फिर अगेन हमने क्या करेंगे, हम एक्सरे को जैसे यहाँ पर स्लिट से हमने पास कराया, यानी बहुत ही एक थिन होल से क्या कराया, पास कराया, तो हमें यहाँ पर डिफ्रैक्शन देखने को मिला। तो साइंटिस्ट ने ये ऐसा सोचा कि अगर हम इस एक्सरे को भी इन स्लिट से पास कराएंगे तो हमें यहाँ क्या देखने को मिलेगा, डिफ्रैक्शन देखने को मिलेगा। लेकिन इस केस में यहाँ पर तो क्या है अभी, ये, ये कौन सी लाइट है हमारे पास, विजिबल लाइट है। कौन सी लाइट है ये, विजिबल लाइट है, जिसकी वेवलेंथ किसका ऑर्डर किया है, ten to the power minus five order की है। और जो स्लिट है इसकी जो थिकनेस है वो भी कितनी है, about ten to the power minus five metre के ऑर्डर की है। लेकिन जब हमने क्या किया, अब हम किस, किस, इसको किससे रिप्लेस कर दे रहे हैं, इस विजिबल लाइट को हम यहाँ पर अब एक्सरे से क्या कर दे रहे हैं, रिप्लेस कर दे रहे हैं। मेरा डस्टर कहाँ गया, एक मिनट, ओके ना। अब क्या कर देंगे हम यहाँ पर इस विजिबल लाइट को एक्सरे से क्या, क्या कर देंगे, रिप्लेस कर देंगे और देखेंगे कि क्या हमें यहाँ पर कुछ डिफ्रैक्शन देखने को मिलता है या नहीं मिलता है। तो हुआ क्या, जैसे ही हमने इस एक्सरे को, ये क्या है मेरे पास, एक्सरे है, जो क्या है एक्सरे है, मैंने इसको क्या किया, एक स्लिट से पास कराया, ठीक है। ये क्या है, कोई स्लिट है जिसकी थिकनेस कितनी है, ten to the power minus five metre के ऑर्डर की है। तो क्या देखा गया कि ये जो यहाँ पर हमारे पास क्या थी, एक्सरे थी, वो बिना डिफ्रैक्ट हुए क्या हो गई, ऐसे सीधे पास हो गई, यानी हमें यहाँ पर कोई भी डिफ्रैक्शन देखने को नहीं मिला। यानी हम इस तरीके से इस स्लिट से बोल सकते हैं या फिर ग्रेटिंग से बोल सकते हैं। जो और अच्छी तरह बोलना चाहें तो हम बोल सकते हैं ग्रेटिंग से जब इस एक्सरे को पास कराया तब वहाँ पर किसी भी तरीके का डिफ्रैक्शन देखने को नहीं मिला। ऐसा क्यों हुआ? अब ऐसा इसलिए हुआ, साइंटिस्ट ने एक्सप्लेनेशन निकाला कि जो ये एक्सरे है इसकी जो वेवलेंथ होती है वो about ten to the power minus ten metre के ऑर्डर की होती है, लेकिन ये जो हमारे पास स्लिट है इस स्लिट की जो थिकनेस है वो कितनी है, about ten to the power minus five metre की है। यानी ये जो थिकनेस है इसकी वेवलेंथ से क्या है, बहुत ज़्यादा है, यानी ये इसके लिए अभी शार्प एज की तरह काम नहीं कर रहा है। ये क्या बन गया, इसके लिए भी एक बड़ा होल बन गया, तो ये होल से क्या होगी, सीधे के सीधे पास होगी। अगर यहाँ पर डिफ्रैक्शन हमें देखना है तो इस स्लिट की जो थिकनेस होनी चाहिए लगभग कितनी होनी चाहिए, इस एक्सरे के वेवलेंथ के ऑर्डर की होनी चाहिए, ten to the power minus ten metre के ऑर्डर की होनी चाहिए। लेकिन इतनी पतली जो स्लिट है वो बनाना क्या है, प्रैक्टिकली बहुत ही इम्पॉसिबल है ना। अब क्वेश्चन अगेन यहाँ पर यह आता है कि कैसे हम इस एक्सरे के नेचर को क्या करेंगे, फाइंड करेंगे। तो उसके बाद 1912 में, 1912 में एक साइंटिस्ट थे जिनका नाम था मैक्स वान लुई। क्या था उनका नाम? मैक्स वान लुई। क्या नाम था? 19 कब? 1912 में, 1912 में एक साइंटिस्ट थे जिनका नाम क्या था? मैक्स वान लुई, ठीक है, लुई, ठीक है। मैक्स वान लुई एक साइंटिस्ट थे, उन्होंने क्या बोला, उनको क्रिस्टल की याद आई। किसकी याद आई? क्रिस्टल की याद आई। और हमको पता है क्रिस्टल किससे मिलकर बना होता है, एटम से मिलकर बना होता है। और क्रिस्टल में जो इंटर एटॉमिक डिस्टेंस होती है, या बोल सकते हैं दो एटम के बीच की डिस्टेंस होती है, वो लगभग ten to the power minus ten metre के ऑर्डर की होती है। उन्होंने क्या बोला, जो हम यहाँ पर स्लिट ले रहे हैं, अगर हम स्लिट की जगह क्या रख दें, एक क्रिस्टल रख दें। जैसे फॉर एग्जांपल हमारा क्रिस्टल कुछ इस टाइप का देखने को मिलता है, ये क्या है हमारे एटम है। और एटम में अगर अज्यूम करें कि जो एटम, सॉरी, जो क्रिस्टल में जो एटम है वो क्या है, एक रेगुलरली अरेंजमेंट है, रेगुलरली क्या है, अरेंज है। तो ये क्या हुआ, Interplanar spacing हुआ, यहाँ से यहाँ, sorry, inter atomic, inter atomic distance हुई, let us say this inter atomic distance is a, और जो ए होती है लगभग किस ऑर्डर की होती है, ten to the power minus ten metre के ऑर्डर की होती है। किस ऑर्डर की होती है, ten to the power minus ten metre के ऑर्डर की होती है। तो अब उन्होंने ये बोला या फिर पोस्टुलेट दिया या हम बोल सकते हैं हाइपोथेसिस दी। उन्होंने बोला कि जब हम किसी एक्सरे को इस क्रिस्टल में पास कराएंगे तो ये जो यहाँ पर क्या है, इंटरप्लेनर, सॉरी इंटरमॉलिक्यूलर बोल सकते हैं, फिर इंटर एटॉमिक डिस्टेंस ए है, वो किसकी तरह काम करेगी, एक स्लिट की तरह काम करेगी। और यहाँ से जो एक्सरे है वो क्या हो जाएगा, डिफ्रैक्ट हो जाएगा, या फिर वहाँ पर हमें एक्सरे का डिफ्रैक्शन पैटर्न देखने को मिलेगा। ये किसने बोला, इन्होंने बोला।
मैक्स वान लुई ने बोला। और इसके उन्होंने एक्सपेरिमेंट भी किया, कुछ इस तरीके से एक्सपेरिमेंट किया। एक रफ में यहाँ पर एक्सपेरिमेंटल अरेंजमेंट बनाने की कोशिश करता हूँ। उन्होंने यहाँ पर क्या लिया, एक सोर्स लिया, किसका, एक्सरे का। क्या लिया हमने, सोर्स ऑफ एक्सरे लिया, ठीक है, सोर्स ऑफ एक्सरे। और यहाँ से क्या हो रही है, एक्सरे आ रही है। उसके ठीक रास्ते में क्या रख दिया, एक स्लिट रख दिया, सॉरी क्या रख दिया, एक उन्होंने क्रिस्टल रख दिया। ये क्या है मेरे पास यहाँ पर, क्रिस्टल है। ये क्या है, उन्होंने यहाँ पर एक कोई क्रिस्टल रख दिया। अब जैसे इस क्रिस्टल से ये, इस क्रिस्टल में ये इंसिडेंट होगा तो एक्चुअल में क्रिस्टल में क्या होते हैं, मॉलिक्यूल के बीच कुछ गैप होता है, और वो गैप किसकी तरह काम कर रहा है अभी, एक स्लिट की तरह काम कर रहा है, क्योंकि इसकी जो वेवलेंथ है वो इस जो हमारे पास क्या है, एक्सरे है, उसकी वेवलेंथ के ऑर्डर की है। तो उन्होंने यहाँ पर क्या लगाया, फिर एक फोटोग्राफिक प्लेट लगाई। उन्होंने देखा कि इस फोटोग्राफिक प्लेट में उन्हें क्या देखने को मिले, कुछ मैक्सिमा और कुछ मिनिमा देखने को मिले। कुछ उन्होंने इस तरीके से एक्सपेरिमेंटली देखने को मिला। यहाँ पर क्या लगा दी इस तरीके से एक, ये क्या है, एक फोटोग्राफिक प्लेट है, तो उसके ठीक सामने तो एक ऐसे बड़ा सा डार्क सा लाइन और कुछ यहाँ पर ऐसे मैक्सिमा, फिर यहाँ पर ऐसे स्पॉट, यहाँ से ऐसे स्पॉट, यहाँ से ऐसे स्पॉट, देख इस टाइप के क्या देखने को मिले, कुछ हमें स्पॉट देखने को मिले। और ये स्पॉट हमको क्या दिखा रहे हैं कि यहाँ पर से ये जो एक्सरे है वो क्या हो गई है, डिफ्रैक्ट हो गई। यानी एक्सरे ने यहाँ पर क्या दिखाया, डिफ्रैक्शन दिखाया, यानी फिनोमिना ऑफ डिफ्रैक्शन दिखाया। अगर एक्सरे फिनोमिना ऑफ डिफ्रैक्शन दिखा रही है तो एक्सरे क्या है, वेव है। तो यहाँ से हमने क्या कर दिया, इस एक्सरे के वेव नेचर को क्या कर दिया, डिफाइन कर दिया। तो यहाँ से हमको क्या पता चला कि जो एक्सरे होती है वो क्या होती है, वेव नेचर की होती है। यानी जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन एक्सरे जिसके बारे में हमें कुछ पता नहीं था, वो एक्चुअल में कैसी होती है, वेव नेचर की होती है। और वो जब हम उसको किसी क्रिस्टल से पास कराते हैं वो क्या हो जाती है, डिफ्रैक्ट हो जाती है। ऐसा इनको, किनको, मैक्स वान लुई को कैसे एक्सपेरिमेंटली देखने को मिला। पहले तो उन्हें हाइपोथेसिस दी, फिर एक्सपेरिमेंट किया, कुछ इस टाइप का उन्हें देखने को मिला। लेकिन ये तो क्या था, एक्सपेरिमेंटल था, यानी एक्सपेरिमेंटल ट्रीटमेंट था। इसका मैथमेटिकल ट्रीटमेंट भी देना पड़ता है ना। अगर हमारे पास कोई एक्सपेरिमेंटल हमको देखने को मिला, ऑब्जर्वेशन देखने को मिला, तो physics में हमें पहले उसको एक्सपेरिमेंटली देखते हैं, फिर उसको हम मैथमेटिकल ट्रीटमेंट करते हैं। तो इस टाइप के डिफ्रैक्शन का या फिर एक्सरे डिफ्रैक्शन का जो मैथमेटिकल ट्रीटमेंट है वो किसने दिया, ब्रैग्स ने दिया। किसने दिया, ब्रैग्स ने दिया। और जो मैथमेटिकल ट्रीटमेंट निकल के आया उसी को उन्होंने क्या बोल दिया, Bragg's law बोल दिया या फिर Bragg's equation बोल दिया। और उन्होंने कब दी, तो जिस साल इन्होंने ये बताया, जिन्होंने ये पोस्टुलेट दिया कि ऐसा होगा, उसी साल इन्होंने क्या किया, यहाँ पर क्या बोलते हैं, मैथमेटिकल कैलकुलेशन की, किसके लिए, इस डिफ्रैक्शन के लिए। तो उन्होंने अगेन किन्होंने, इस ब्रैग्स ने क्या अज्यूम कर लिया, उन्होंने अज्यूम किया कि जो हमारा एटम है, सॉरी जो क्रिस्टल है, वो किससे मिलकर बना होता है, पैरेलल सेट ऑफ प्लेन से मिलकर बना होता है। ठीक है, हमने पढ़ा हुआ है ठीक है कि अगर हमारे पास कोई क्रिस्टल है तो क्रिस्टल के अंदर क्या होते हैं, कुछ पैरेलल सेट ऑफ प्लेन होते हैं। तो यहाँ पर अज्यूम कर लेते हैं कि हमारे पास क्या है, एक पैरेलल सेट ऑफ प्लेन है।
ओके, तो हिंट डालिए क्या, Bragg's law. और ब्रैग्स ने क्या अज्यूम कर रखा है कि हमारे पास क्या है, कोई एक पैरेलल सेट ऑफ प्लेन है। एक मिनट इसे मिटा लेता हूँ, फिर देखते हैं कि किस तरीके से हम यहाँ पर पैरेलल सेट ऑफ प्लेन को डिफाइन करेंगे और उसकी हेल्प से हम यहाँ पर डिफ्रैक्शन को या फिर एक्सरे डिफ्रैक्शन को समझने की कोशिश करेंगे। ओके, नाउ अब देखो प्लेन के बारे में हम सब जानते हैं, मैंने अज्यूम कर लिया कि इस तरीके से प्लेन रखे हुए हैं। किस तरीके से, इस तरीके से रखे हुए हैं, तो आपको सिर्फ प्लेन का ये वाला हिस्सा दिखेगा। तो मैंने अज्यूम कर लिया कि इस तरीके से मेरे पास प्लेन है। आ, ये क्या है, एक एटम ये है। अब प्लेन में एटम होंगे, एक एटम ये है, एक एटम ये है, एक ये है, एक ये है, एक ये है। इसके नीचे एक और प्लेन होगा, एक प्लेन, एक एटम ये बोल दिया, एक एटम ये, एक एटम ये, एक ये, एक ये, अगेन एक एटम ये है, एक एटम ये है, एक एटम ये है, एक एटम ये है और एक एटम ये है। ठीक है, अब ये क्या है, प्लेन है, देखो ये प्लेन है, ये क्या है, एक प्लेन ये है, ओके, और ये क्या है, एक प्लेन ये है जो क्या है ऊपर वाले प्लेन के ठीक पैरेलल है, और एक प्लेन ये है। नाउ इन प्लेन को कैसे डिफाइन करते हैं हम, जो क्रिस्टल में प्लेन होते हैं कैसे डिफाइन करते हैं, Miller indices की हेल्प से डिफाइन करते हैं। मैंने अज्यूम कर लिया इन प्लेन के जो Miller indices है वो क्या है मेरे पास, एच के एल है, और एक ऐसे प्लेन है पैरेलल प्लेन है, तो जो Miller indices इसके लिए होगी वही इसके लिए भी होगी और वही इसके लिए भी होगी। ठीक है, और मैं अज्यूम कर रहा हूँ कि यहाँ पर जो प्लेन के बीच की जो Interplanar spacing है वो कितनी है मेरे पास, डी है। और जो काले काले दिख रहे हैं, डॉट दिख रहे हैं, ये किसको रिप्रेजेंट कर रहे हैं, एटम को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। और जो लाइनें हैं ये किसको रिप्रेजेंट कर रहे हैं, पैरेलल प्लेन को रिप्रेजेंट कर रही है। और सिर्फ लाइन से रिप्रेजेंट क्यों कर रखा है, क्योंकि ये ऐसे रखी हुई है, आपको सिर्फ ये वाला पार्ट देखने को मिल रहा है ना। अब मैं यहाँ पर क्या अज्यूम कर रहा हूँ कि कोई एक एक्सरे आ रही है, देखो कुछ इस तरीके से एक्सरे आ रही है। मैं बैटरी की हेल्प ले लेता हूँ, एक मिनट मार्कर चेंज कर लेते हैं। और मैं अज्यूम कर ले रहा हूँ कि यहाँ से क्या आई, कोई एक एक्सरे आई इस तरीके से, ठीक है, ओके, इस तरीके से क्या आई, कोई एक एक्सरे आई, और वो किस पर इंसिडेंट हुई, इस एटम पर इंसिडेंट हुई। कहाँ पर एटम, किस पर इंसिडेंट हुई, इस एटम पर क्या हुई, इंसिडेंट हुई। लेट अस से ये क्या है मेरे पास, एक्सरे वन है। कौन सी एक्सरे है ये, पहली एक्सरे है, इसको एक्सरे वन बोल दिया मैंने। जैसे इस एटम पर ये इंसिडेंट होगी, एटम इसको क्या कर देगा, स्कैटर कर देगा। ठीक है, इसको क्या, यहाँ, यहाँ से क्या देखने को मिलेगा हमको, स्कैटरिंग देखने को मिलेगी किस, इस एक्सरे की। ठीक है, तो देखो ध्यान सुनना क्या बोल रहा हूं मैं, कि जैसे ये एक्सरे इस एटम पर पड़ेगी, ये एटम इस एक्सरे को क्या कर देगा, स्कैटर कर देगा। या बोल सकते हैं जैसे ही ये रे इस प्लेन पर पड़ेगी, ये प्लेन इस रे को क्या कर देगा, रिफ्लेक्ट कर देगा। ठीक है, तो यहां पर एक इंपॉर्टेंट नोट लिखो, ब्रैग ने क्या किया, ब्रैग ने बोला कि जो हम डिफ्रैक्शन बोल रहे हैं उसको हम यहां पर रिफ्लेक्शन की तरह भी ले सकते हैं। ठीक है, तो ब्रैग्स ट्रीटमेंट में जो डिफ्रैक्शन बोलो या रिफ्लेक्शन बोलो, दोनों सेम चीज है। ठीक है, एक इंपॉर्टेंट नोट है इस ब्रैग्स ट्रीटमेंट, ट्रीटमेंट के लिए कि in Bragg's treatment, Bragg's treatment जो मेरे पास डिफ्रैक्शन होगा, डिफ्रैक्शन होगा वो इक्विवेलेंट होगा किसके मेरे पास, रिफ्लेक्शन के, ठीक है। किसके इक्विवेलेंस होगा, रिफ्लेक्शन के क्या होगा, इक्विवेलेंस होगा, ठीक। जो हम यहाँ पर रिफ्लेक्शन के लिए देखेंगे वो किसके लिए एक्चुअल में निकल के आएगा, डिफ्रैक्शन के लिए निकल के आएगा, ठीक है। तो अगेन देखते हैं क्या हुआ। ये क्या है मेरे पास, पैरेलल प्लेन है, कोई एक एक्सरे है, वो किस पर इंसिडेंट हुई, इस एटम पर इंसिडेंट हुई। जैसे ये एटम पर पड़ेगी, ये एटम इस एक्सरे को क्या कर देगा, स्कैटर कर देगा, या बोल सकते हैं जैसे ये रे इस प्लेन पर पड़ेगी, ये प्लेन उसको क्या कर देगा, रिफ्लेक्ट कर देगा। अगर मैं अज्यूम करूं कि इस प्लेन से ये कितना एंगल पर इंसिडेंट हो रही है, थीटा एंगल पर इंसिडेंट हो रही है, तो इस एंगल को हम क्या बोलते हैं पता है आपको, this angle is known as glancing angle. क्या बोलते हैं हम इसको, ग्लांसिंग एंगल बोलते हैं, ठीक है। तो थीटा क्या है हमारे पास यहाँ पर, ग्लांसिंग एंगल है। तो जिस एंगल पर ये इंसिडेंट हुई उसी एंगल पर क्या हो जाएगी, ये रिफ्लेक्ट हो जाएगी। और कहाँ से रिफ्लेक्ट होगी, इस प्लेन से रिफ्लेक्ट होगी। लेट अस से ये जो रे है ये इस तरीके से क्या हो गई है, रिफ्लेक्ट हो गई है, ठीक है। ये क्या होगी मेरे पास, रिफ्लेक्टेड रे है, और इसने भी यहाँ से कितना एंगल बना रखा है, थीटा एंगल बना रखा है, ओके। तो पहली रे के साथ कुछ ऐसा हुआ, ओके। क्या हुआ, यहाँ से रे आई, इस प्लेन में पड़ी और इस प्लेन से क्या होगी, रिफ्लेक्ट होगी ना। अब एक और रे और लेते हैं, लेकिन वो इस प्लेन से रिफ्लेक्ट नहीं हो रही है, मैं लेटस कर दे रहा हूँ, उसके जो ठीक जो नीचे प्लेन है उससे क्या हो रही है, रिफ्लेक्ट हो रही है। तो अगेन मैंने यहाँ पर दूसरा जो प्लेन है या फिर दूसरी जो रे है वो यहाँ से आई और इस एटम पर पड़ी। कौन सा एटम, जो यहाँ पर है, ठीक है, ये जो एटम है इस एटम पर पड़ी जो यहाँ पर रखा हुआ है, और यहाँ से क्या हो रही है, रिफ्लेक्ट हो रही है कोई दूसरी रे, ठीक है, दूसरी बोल सकते हैं, कौन सी वाली रे है, ये एक्सरे है, यहाँ से आई दूसरी एक्सरे और इस पर क्या हुई, इंसिडेंट हुई, ओके, और इसके पैरेलल आ रही है, ठीक है, दोनों कैसे एक दूसरे के पैरेलल हैं, और यहाँ से ये क्या होगी मेरे पास, इस तरीके से रिफ्लेक्ट होगी, ठीक है, ओके ना। अब ये कौन सी है, रे टू रे है, ये भी ऐसे आई, इस पर इंसिडेंट हुई और इस तरीके से क्या होगी, रिफ्लेक्ट होगी। मैं अज्यूम कर रहा हूँ कि जो इनिशियल रे है या फिर रे वन है वो इस ए पॉइंट पर इंसिडेंट हुई और जो रे टू है वो इस बी पॉइंट पर क्या हुई, इंसिडेंट हुई। अगर आप ध्यान से देखो तो इस रे वन और रे टू के बीच क्या है, कुछ पाथ डिफरेंस है, आपको देखने को मिल रहा है। देखो इस रे वन और रे टू के बीच क्या है, कुछ पाथ डिफरेंस है, ठीक है, यानी रे वन और रे टू के बीच क्या है, कुछ पाथ डिफरेंस है, ठीक है, देखने को मिल रहा है आपको पाथ डिफरेंस, अगर नहीं देखने को मिला ध्यान से देखो दिख जाएगा। देखो ये ज़्यादा क्या कर रही है, ये ज़्यादा लेंथ ट्रेवल कर रहा है और ये कम लेंथ ट्रेवल कर रहा है, ऑब्वियसली बात है, दोनों के बीच क्या है, पाथ डिफरेंस है। देखो जैसे इनके बीच क्या होगा, कुछ पाथ डिफरेंस होगा, तो हम जानते हैं अगर हमारे पास कोई दो रे हैं और उनके बीच क्या है, कुछ पाथ डिफरेंस हैं, तो वो क्या देती हैं, फिनोमिना ऑफ इंटरफेरेंस को क्या करती हैं, रिप्रेजेंट करती हैं। अगर मेरे पास कोई दो रे हैं और उन दोनों के बीच क्या है, कुछ पाथ डिफरेंस है, तो वो कौन सा फिनोमिना दिखाती हैं, फिनोमिना ऑफ इंटरफेरेंस दिखाती हैं। तो जैसे ही यहाँ से ये रिफ्लेक्ट होंगे तो आगे हमें कुछ क्या देखने को मिलेगा, कंस्ट्रक्टिव और डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस देखने को मिलेगा। यानी कोई एक पॉइंट मिलेगा जहां पर इंटेंसिटी क्या होगी, मैक्सिमम होगी, और कोई एक पॉइंट देखने को मिलेगा जहां पर इंटेंसिटी क्या होगी, मिनिमम होगी। और जहां पर इंटेंसिटी मैक्सिमम होती है उसे हम क्या बोलते हैं, कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस, और जहां पर इंटेंसिटी मिनिमम होती है उसे हम क्या बोलते हैं, डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस बोलते हैं। और हमें देखने के, हमें किसके लिए देखना है, कहां पर इंटेंसिटी क्या हो रही है, मैक्सिमम हो रही है, यानी हमें कौन सा कंडीशन देखनी है, कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस वाली कंडीशन देखनी है, यानी वो कंडीशन देखनी है जहां पर इंटेंसिटी क्या है, मैक्सिमम है। तो यहां पर एक ऐसा पॉइंट आएगा जहां पर इंटेंसिटी क्या होगी, मैक्सिमम होगी, या बोल सकता हूं जहां पर जो मेरे पास इंटरफेरेंस है वो कैसा होगा, कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस होगा। एंड एक कंडीशन होती है for constructive interference, for C I, C I for constructive interference, जो मेरे पास पाथ डिफरेंस होता है, P D for path difference, this path difference is equal to integer multiple of wavelength. ठीक है, जो पाथ डिफरेंस है किसके होता है, इंटीजर मल्टीपल ऑफ वेवलेंथ। अब वेवलेंथ किसकी आएगी, यहाँ पर एक्सरे की वेवलेंथ आएगी। अब मैं यहाँ से क्या निकाल दूंगा, इन दोनों के बीच का पाथ डिफरेंस निकाल दूंगा। देखो पाथ डिफरेंस कैसे फाइंड करेंगे, बड़ा ही आसान है पाथ डिफरेंस फाइंड करना। एक काम कर रहे हैं, <clears throat> इस पॉइंट ए से इस लाइन टू पर क्या खींच रहा हूँ, परपेंडिकुलर खींच रहा हूँ। देखो एक परपेंडिकुलर कहाँ खींच दिया मैंने, यहाँ से इस तरीके से इधर खींच दिया। Let us say this point is M, let us say ये पॉइंट कितना हो गया मेरे पास, एम हो गया। अगेन इस पॉइंट से भी यहाँ भी इस लाइन में भी क्या खींच दिया मैंने, एक इस तरीके से परपेंडिकुलर खींच दिया। ये क्या हो गया मेरे पास, यहाँ पर एक परपेंडिकुलर, और ये कितना आ गया मेरे पास, एन आ गया। देखो पाथ डिफरेंस कितना हुआ, A B plus B N, ये क्या निकल के आया मेरे पास, पाथ डिफरेंस निकल के आ गया। सॉरी ए बी बोल रहा हूँ, क्या, M B plus B N, जो M B plus B N हुआ वो क्या हुआ मेरे पास, यहाँ पर पाथ डिफरेंस हुआ, and this path difference equal to N lambda. अब मुझे क्या निकालना है, इस एन बी और बी एन की वैल्यू निकालनी है और यहाँ पुट कर देनी है, तो हमारा क्या निकल के आ जाएगा, Bragg's equation निकल के आ जाएगी। तो एक काम कर रहा हूँ मैं, यहाँ पर इस ए और बी को एक लाइन से मिला दे रहा हूँ। ये देखो ए और बी दोनों क्या है, एक दूसरे के आमने सामने हैं, यानी जो ए बी है वो क्या है, shortest distance between these two plane, यानी वो किसके बराबर होगी मेरे पास, डी के बराबर होगी ना। अब यहाँ पर देखो, आप बता सकते हो ये एंगल कितना होगा और ये एंगल कितना होगा। ठीक है, देखो क्लास एट्थ में हमने एक थ्योरम पढ़ी थी। अगर मेरे पास कोई दो लाइन है, मैंने अज्यूम कर लिया एक लाइन ये है और एक लाइन ये है, दोनों के बीच का एंगल कितना है, थीटा है। ठीक है, नाउ अब मैं क्या कर रहा हूं, इस लाइन पर, किस लाइन पर, जो ये वाली लाइन है, इस पर एक परपेंडिकुलर ड्रॉ कर दिया। ओके, ये परपेंडिकुलर किस पर है, इस पर, इस लाइन में परपेंडिकुलर है, और एक परपेंडिकुलर मैंने इस लाइन पर ड्रॉ कर दिया, किस पर, इस वाली लाइन पर, और ये जो एंगल होगा ये भी कितना होगा, थीटा होगा। ठीक है, आप लोगों ने पढ़ा होगा ये, बहुत समय से ऐसा करते हुए आ रहे हैं हम। देखो अगर एक लाइन ये है और एक लाइन ये है, ये परपेंडिकुलर किस पर है, इस लाइन पर, ये परपेंडिकुलर किस पर, इस लाइन पर, तो ये जो एंगल होगा वो भी वो किसके बराबर होगा, थीटा के बराबर होगा। तो अगेन देखो <clears throat> जो ये एम ए है किस पर परपेंडिकुलर है, इस पर परपेंडिकुलर है, इस लाइन पर, और जो ए बी है वो किस पर परपेंडिकुलर है, इस वाले लाइन पर परपेंडिकुलर है, यानी प्लेन पर परपेंडिकुलर है, तो ये एंगल कितना होगा, थीटा होगा। सिमिलरली ये एंगल भी कितना होगा, थीटा होगा। देखो दो ट्रायंगल है मेरे पास यहाँ पर, एक ट्रायंगल क्या है ए एम बी है और दूसरा ट्रायंगल क्या है मेरे पास यहाँ पर ए एन बी है। दोनों में क्या लगा देंगे हम, साइन थीटा लगा देंगे। तो मेरे पास क्या निकल के आ जाएगा इधर से एम बी और बी एन निकल के आ। देखो ये क्या है यहाँ पर 90, तो ये क्या हुआ बेस और ये क्या हुआ परपेंडिकुलर। अगेन <clears throat> सॉरी अगेन ये क्या हुआ 90, ये थीटा, तो ये क्या हुआ बेस और ये क्या हुआ मेरे पास यहाँ पर परपेंडिकुलर। तो अगर मैं दोनों में क्या लगाऊं, यहाँ से साइन थीटा निकालूं तो sine theta is equal to क्या आ जाएगा, देखो क्या होता है sine theta perpendicular divided by hypotenuse. तो यहाँ से क्या आ जाएगा मेरे पास M B divided by hypotenuse, यानी क्या है मेरे पास ए बी है। तो यहाँ से मेरे पास M B is equal to कितना आ गया, ये A B into sine theta आ गया। एंड ए बी किसके बराबर है मेरे पास, डी के बराबर है। तो यहाँ से M B is equal to कितना आ गया मेरे पास, डी साइन थीटा आ गया। सिमिलरली जो मेरे पास एन बी निकल के आएगा या बी एन निकलेगा वो भी किसके बराबर आएगा मेरे पास, डी साइन थीटा के बराबर आएगा। इन दोनों वैल्यू को उठाए, यहाँ से उठाकर कहाँ पुट कर दो, इधर पुट कर दो। देखो क्या निकल के आ जाएगा, <clears throat> एम बी की जगह डी साइन थीटा, फिर प्लस बी एन की जगह भी कितना आ जाएगा ये D sine theta is equal to कितना आ जाएगा ये एन लैम्डा आ जाएगा। तो ये कितना आ जाएगा देखो two D sine theta is equal to N lambda हो जाएगा। और ये जो मेरे पास इक्वेशन निकल के आई क्या, two D sine theta is equal to N lambda, इसी को हम क्या बोलते हैं, Bragg's law या फिर Bragg's equation बोलते हैं। It is Bragg's law, Bragg's law <clears throat> और Bragg's equation दोनों एक ही चीज हुई। एक two D sine theta equal to N lambda को क्या बोलते हैं हम, Bragg's equation बोलते हैं। अब यहाँ पर एन क्या है, एन क्या होता है, हमने पढ़ा था कि जो पाथ डिफरेंस होता है वो इंटीजर मल्टीपल होता है। तो एन क्या है, इंटीजर है, यानी zero one two three four and so on. ठीक है, तो एन की वैल्यू क्या हो सकती है, जीरो हो सकती है, वन हो सकती है, टू हो सकती है, थ्री हो सकती है, फोर हो सकती है एंड सो ऑन। डी क्या है, Interplanar spacing, थीटा क्या है यहाँ पर, ग्लांसिंग एंगल है, और लैम्डा क्या है, वेवलेंथ ऑफ एक्सरे है या फिर वेवलेंथ ऑफ इंसिडेंट रे है। ओके, इतनी बात क्लियर हुई। नाउ <clears throat> अब ये Bragg's law कहता क्या है, Bragg's law बोलता है डी एन लैम्डा और थीटा की उन्हीं वैल्यू के लिए डिफ्रैक्शन देखने को मिलेगा जो इस Bragg's equation को क्या करेंगी, फॉलो करेंगी। ठीक है, देखो ध्यान सुनना क्या बोला हमने, डी थीटा एन और लैम्डा की उन्हीं वैल्यू के लिए डिफ्रैक्शन देखने को मिलेगा जो इस Bragg's equation को क्या करेंगी, फॉलो करेंगी। अगर हमारे पास डी थीटा एन और लैम्डा की वैल्यू है लेकिन वो इस Bragg's equation को फॉलो नहीं कर रही हैं, तब वहाँ पर हमें डिफ्रैक्शन नहीं देखने को मिलेगा। डिफ्रैक्शन ओनली कब देखने को मिलेगा, जब डी थीटा एन और लैम्डा की वैल्यू इस Bragg's equation को क्या करेंगी, फॉलो करेंगी, या फिर Bragg's equation को क्या करेंगी, सेटिस्फाई करेंगी। ओके, नाउ अब यहाँ पर n की वैल्यू क्या है मेरे पास, zero one two three and four है। नाउ अकॉर्डिंग टू जब हम n इक्वल टू कितना पुट करेंगे, जीरो पुट करेंगे, तब हम उसे क्या बोलेंगे, तब वहाँ पर कुछ डिफ्रैक्शन होगा, उसे हम क्या बोलेंगे, first order sorry zeroth order of diffraction बोलेंगे। ठीक है, for n is equal to zero, अगर हम यहाँ पर कितना पुट करेंगे, n is equal to zero put करेंगे, तब हम उसे क्या बोलेंगे, जीरोथ ऑर्डर ऑफ डिफ्रैक्शन। क्या बोलेंगे, जीरोथ ऑर्डर ऑफ डिफ्रैक्शन बोल देंगे, ठीक है। नाउ जब हम n is equal to one put करेंगे तब क्या हो जाएगा, देखो for n is equal to one इसे हम क्या बोलेंगे, फर्स्ट ऑर्डर ऑफ डिफ्रैक्शन, इसे हम क्या बोल देंगे, फर्स्ट ऑर्डर ऑफ डिफ्रैक्शन बोल देंगे। For n is equal to two, n is equal to two के लिए इसे हम क्या बोल देंगे, सेकंड ऑर्डर ऑफ डिफ्रैक्शन बोल देंगे, ठीक है, एंड सोन, ठीक है। Third order of diffraction, fourth order of diffraction, fifth order of diffraction किसके वैल्यू के लिए, n is equal to three के लिए third order of diffraction, n is equal to four के लिए fourth order of diffraction and so on, ठीक है। तो इस तरीके से हम क्या कर देंगे, एन के वैल्यू के अकॉर्डिंग यहाँ पर हम डिफ्रैक्शन को अलग अलग नाम दे देंगे। ओके, अगर क्वेश्चन में लिखा आ रहा, लिख के आ रहा है कि फर्स्ट ऑर्डर ऑफ डिफ्रैक्शन हो रहा है तो उसका मतलब एन की जो कितना पुट करना है आपको, वन पुट करना है। अगर क्वेश्चन में लिख के आ रहा है कि सेकंड ऑर्डर ऑफ डिफ्रैक्शन हो रहा है तो वहां पर एन की जो कितना पुट करना है आपको, टू पुट करना है, ठीक है। तो ये क्या हो गया हमारे पास यहाँ पर Bragg's law हो गया। नाउ एक चीज़ और, ना अगर यहाँ पर मैं देखूं जो साइन थीटा है ये क्या होता है, वेरिएबल होता है, और साइन थीटा की जो वैल्यू होती है वो मैक्सिमम कितनी हो सकती है, प्लस वन हो सकती है, ठीक है। तो जो साइन थीटा होता है क्या होता है, या तो क्या होगा साइन थीटा एक से छोटा होगा या फिर किसके बराबर होगा, एक के बराबर होगा। तो साइन थीटा होता है वो क्या होता है, less than equal to one होता है। जो साइन थीटा होता है, since we know sine theta की जो वैल्यू होती है क्या होती है, less than equal to one होती है, ठीक है। तो वन के बराबर होगी या क्या होगी, वन से छोटी होगी। देखो हमारा फॉर्मूला क्या है Bragg's law के अकॉर्डिंग, क्या हमारे पास two D sine theta equal to किसके बराबर है मेरे पास, एन लैम्डा के बराबर है। अगर साइन थीटा की वैल्यू कितनी है, एक से एक के बराबर, तब कितना हो जाएगा, देखो अगर ये एक के बराबर है तो two D sine theta equal to क्या हो जाएगा मेरे पास, एन लैम्डा हो जाएगा। नाउ अगर साइन थीटा की वैल्यू क्या हो, एक से छोटी हो, ध्यान से देखना, अगर साइन थीटा की वैल्यू क्या हो, एक से छोटी हो, तब उस केस में क्या होगा, यहाँ अगर साइन थीटा की वैल्यू एक से छोटी हो उस केस में जो लैम्डा होगा वो डी से क्या होगा, छोटा होगा, तभी तो क्या होगा, ये इक्वल होगा। ध्यान सुनना, अगर साइन थीटा की वैल्यू एक से क्या हो, छोटी हो, तब उस केस में क्या होगा कि जो लैम्डा होगा वो क्या होगा, डी से क्या होगा, छोटा होगा, तभी तो यहाँ पर क्या होगा, इक्वल टू का साइन लगा सकते हैं, तभी तो ये दोनों क्या होंगे, इक्वल होंगे। तो फॉर दिस कंडीशन जो हमारे पास लैम्डा आएगा वो क्या आएगा, less than equal to D आएगा, या तो डी के बराबर होगा या फिर लेस देन क्या होगा, डी होगा। सिंस we know जो डी होता है कितना होता है, ten to the power minus ten metre होता है। तो यहाँ से मेरे पास लैम्डा अप्रॉक्स इक्वल टू कितना आ गया, ten to the power minus ten metre के ऑर्डर आ गया। और ये क्या निकल गया कि मेरे पास वेव लेंथ ऑफ, ये क्या है मेरे पास, वेव लेंथ ऑफ एक्सरे है। ये चीज़ क्या है मेरे पास, वेवलेंथ ऑफ एक्सरे, ठीक है। तो इस तरीके से हमने Bragg's law की हेल्प से एक्सरे डिफ्रैक्शन को क्या किया, एक्सप्लेन किया, ठीक है। तो Bragg's law को अगर हम एक शब्द में बोलना चाहें कि उसको कैसे उसने एक्सरे डिफ्रैक्शन को एक्सप्लेन किया, तो हम क्या बोलेंगे, डी एन और लैम्डा एंड थीटा की उन्हीं वैल्यू के लिए डिफ्रैक्शन होगा जो इस Bragg's law को क्या करेंगे, सेटिस्फाई करेंगे, ठीक है। इतनी बात क्लियर हुई। ओके, आई होप आपको समझ में आया होगा कि Bragg's law क्या होता है। आने वाले लेक्चर में कुछ और नए टॉपिक के बारे में डिस्कस करेंगे। तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद।